Hello friends, EINCIS academy के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम यूपी राजस्व लेखपाल परीक्षा के सिलेबस में मेंशन सामान्य हिंदी से संबंधित कुछ प्रश्नों को देखेंगे, यानी कि प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही लाभदायक होगा। ठीक है, चलिए देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी अपडेट आपको तुरंत ही मिल जाए। ठीक है, आज के प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न है। और हाँ फ्रेंड्स, आप भी मेरे साथ साथ करते रहिएगा, अंत में मिलाइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। ठीक है, देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, जहाँ एक ही शब्द के अनेक अर्थ व्यक्त किए हो तो वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर श्लेष अलंकार होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं, अनपढ़ में कौन सा समास है? तो आपके पास चार ऑप्शन है, द्वंद्व समास, द्विगु समास, तत्पुरुष समास और कर्मधारय समास। तो अनपढ़ में कौन सा समास है? तो अनपढ़ में आपका तत्पुरुष समास है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। अनपढ़ में अन तत्पुरुष है। अभाव या निषेध के अर्थ में शब्द के पूर्व आ, आ अथवा ना लगने से अन तत्पुरुष समास का निर्माण होता है, यानी अन तत्पुरुष समास बनता है। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। पाणी का पर्यायवाची है। पाणी का पर्यायवाची है, तो पाणी का पर्यायवाची होता है, आपके ऑप्शन से option A Makar, option B है कर, ऑप्शन सी है अंगुलीमाल, ऑप्शन डी है हस्ती। आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पाणी का पर्यायवाची हस्त। ठीक है, हस्त होता है, भुज होता है या कर होता है। ठीक है, तो यहाँ पे कर दिया हुआ है, तो कर आपका यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आवाहन का विलोम शब्द बताना है आपको। आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है विगत, ऑप्शन बी है विसर्जन, ऑप्शन सी है परोक्ष, ऑप्शन डी है विग्रह। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विसर्जन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिंदी व्याकरण में व्युत्पत्ति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार के शब्दों का उल्लेख नहीं है? ठीक है, ऑप्शन ए है तद्भव, ऑप्शन बी है तत्सम, ऑप्शन सी है अपभ्रंश, ऑप्शन डी है देसी या देशज। ठीक है, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अपभ्रंश। ठीक है, अपभ्रंश का उल्लेख नहीं है। आगे बढ़ते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 6 पे। क्वेश्चन नंबर 6 में आपसे पूछा गया है कौन सा तत्सम है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तत्सम है। आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है कपूत, ऑप्शन बी है कपूर, ऑप्शन सी है कंधा, ऑप्शन डी है कुपुत्र। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कुपुत्र। ठीक है, कुपुत्र जो है वो तत्सम शब्द है, जबकि कपूर, कपूत तथा कंधा जो है वो तद्भव शब्द है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। मृत्यु प्लस उपरांत में संधि करने से निर्मित शब्द होगा। ऑप्शन नंबर ए लिखा हुआ है मत्रोपरांत, ऑप्शन बी है मृत्युपर्यंत, ऑप्शन सी है मृत्युपरांत, ऑप्शन डी है मृत्युपरांत। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 7 का? क्वेश्चन नंबर 7 का करेक्ट यानी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मृत्युपरांत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका वाक्यांश के लिए एक शब्द आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 8 में, जिसकी गर्दन सुंदर है। तो जिसकी गर्दन सुंदर है, ऑप्शन ए है सुदर्शन, ऑप्शन बी है सुगत, ऑप्शन सी है सुगर्दन, ऑप्शन डी है सुग्रीव। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 8 का डी सुग्रीव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9, तूती बोलना मुहावरे का क्या तात्पर्य है? तूती बोलना मुहावरे का क्या तात्पर्य है? ऑप्शन नंबर ए है दिवाला निकालना, ऑप्शन बी है प्रभाव जमाना, ऑप्शन सी है जल्द मरना, ऑप्शन डी है तितर बितर होना। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 9 का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी प्रभाव जमाना। क्या? प्रभाव जमाना। तूती बोलना मतलब प्रभाव जमाना। ठीक है, आगे देखते हैं कौन सा शब्द शुद्ध है आपको बताना है। ऑप्शन ए है अंकों की औसत अच्छी है, ऑप्शन बी है अंकों का औसत अच्छा है, ऑप्शन सी है अंकों की औसत अच्छा है, ऑप्शन डी है अंकों का औसत अच्छी है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 10 का बी अंकों का औसत अच्छा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11, इनमें से कौन सा शब्द अक्षर का अनेकार्थी है? तो अक्षर का अनेकार्थी शब्द है आपका, ऑप्शन पहले देख लीजिए। ऑप्शन नंबर ए है जीव, ऑप्शन नंबर बी है अविनाशी, ऑप्शन सी है संपूर्ण, ऑप्शन डी है बकरा। तो अक्षर का अनेकार्थी शब्द हो जाएगा अविनाशी। ठीक है, आछर अविनाशी, जिसका क्षरण ना हो सके, अविनाशी। ठीक है, 11 नंबर का हो जाएगा आपका correct answer option number B. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे। चरर मरर खुल गए अरर रौ स्फुटों से। ठीक है, इसमें कौन सा अलंकार है आपसे पूछा गया है। आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन ए अनुप्रास, ऑप्शन बी श्लेष, ऑप्शन सी है रूपक अलंकार, ऑप्शन डी है उत्प्रेक्षा। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 12 का अनुप्रास। देखिए, जब भी शब्दों की पुनरावृत्ति होगी वहाँ पे अनुप्रास अलंकार होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रस से संबंधित है। पूछा जा रहा है आपसे श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है। ऑप्शन ए है उत्साह, ऑप्शन बी है शोक, ऑप्शन सी है हास्य, ऑप्शन डी है रति। तो हास्य रस का होता है हास्य, बी रस का स्थायी भाव होता है उत्साह, करुण का होता है शोक। ऑप्शन नंबर डी आपका बचा, यानी रति जो है वो श्रृंगार रस का स्थायी भाव है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका समास शब्द का अर्थ है। तो समास शब्द का अर्थ क्या है ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए है संक्षेप, ऑप्शन बी है व्याल, ऑप्शन सी है टिप्पणी, ऑप्शन डी है सार। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संक्षेप। समास का अर्थ क्या होता है? संक्षेप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 15। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्यों का चयन कीजिए। ऑप्शन आपके दिए हैं सामने ये रहे। ऑप्शन ए है इस पाठ को पढ़ें, ऑप्शन बी है यह पाठ पढ़ो, ऑप्शन सी है इसे पाठ को पढ़ो, ऑप्शन डी है यह पाठ को पढ़ो। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्वेश्चन 15 नंबर का option number B correct answer हो जाएगा, यह पाठ पढ़ो। 15 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, समास के प्राय कितने भेद माने जाते हैं? तो समास के प्राय 6 भेद माने जाते हैं। ठीक है, समास के प्राय कितने भेद माने जाते हैं? तो समास के प्राय 6 भेद माने जाते हैं। अव्ययीभाव समास होता है, क्या होता है? अव्ययीभाव समास होता है आपका, आपका तत्पुरुष समास होता है, आपका कर्मधारय समास होता है, आपका द्विगु समास होता है, आपका द्वंद्व समास होता है और आपका बहुव्रीहि समास होता है। ठीक है, यानी 6 भेद माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी रचना फणीश्वर नाथ रेणु की नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर 17 का ऑप्शन देखिए। ऑप्शन ए है परिकथा, ऑप्शन बी है कितने चौराहे, ऑप्शन सी है मारे गए गुलफान, ऑप्शन डी है उसने कहा था। तो क्वेश्चन नंबर 17 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उसने कहा था। ये फणीश्वर नाथ रेणु जी ने नहीं लिखी है। ठीक है, उसने कहा था जो है आपके चंद्रधर शर्मा गुलेरी की रचना। किसकी? चंद्रधर शर्मा गुलेरी की रचना है। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी प्रेमचंद की रचना नहीं है? ऑप्शन ए है सेवा सदन, ऑप्शन बी है कर्मभूमि, ऑप्शन सी है गोदान, ऑप्शन डी है श्रीकांत। तो 18 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D Shrikant. Shrikant जो है वह शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की रचना है। किसकी? शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 <coughs> सॉरी, गति पाना का अर्थ है। तो गति पाना का क्या अर्थ है आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए है मोक्ष पाना, ऑप्शन बी है गति का बढ़ जाना, ऑप्शन सी है दुर्गति होना, ऑप्शन डी है तेज चलना। तो 19 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गति पाना मतलब मोक्ष पाना। ठीक है, इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। उन्मीलन का विलोम शब्द है। ऑप्शन ए है निर्लिप्त, ऑप्शन बी है निमीलन, ऑप्शन सी है उन्मूलन, ऑप्शन डी है मिलन। तो 20 नंबर का बी ऑप्शन करेक्ट है, निमीलन। ठीक है, आप और हाँ फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा कि आपके इस 20 प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही हुए हैं। ठीक है, लेखपाल का पैटर्न कुछ मिलता जुलता ऐसे ही रहेगा, इसी लेवल की हिंदी आएगी। अगर आप इस प्रैक्टिस सेट को आगे मैं और भी प्रैक्टिस सेट करा दूंगी, अगर आप इस प्रैक्टिस सेट को करके जाएंगे तो आपके एग्जाम में ज़रूर ही आपको लाभ पहुंचाएगा। ठीक है, मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।